सफ़ा नंबर सतहत्तर, Sabaq तेरह। नज़्म Darakhton Se Mohabbat, नज़्म निगार मिदहतुल अख्तर।
दरख्तों पर है चिड़ियों का बसेरा, दरख्तों से मिले साया घनेरा। खुशी से चहचहाते हैं परिंदे, खुदा की हम्द गाते हैं परिंदे। मुसाफिर धूप से घबरा के आएं तो ठंडी छांव में आराम पाएं। सड़क, मैदान, रस्तों पर, घरों पर दरख्तों का असर है मौसमों पर।
सफ़ा नंबर अठहत्तर।
बड़े बूढ़े हमारे कह गए हैं, दरख्तों से हजारों फायदे हैं। बड़ों की ये नसीहत याद रखें, दरख्तों को सदा आबाद रखें। दरख्तों की हिफाजत हम करेंगे, दरख्तों से मोहब्बत हम करेंगे।
नज़्म निगार मिदहतुल अख्तर। सफ़ा नंबर उनासी। एक, लफ्ज़ और मानी।
दरख्त,
पेड़,
बसेरा,
रहने की जगह, ठिकाना, वो जगह जहां चिड़ियां रात बसर करें, घोंसला।
हमद,
वो नज़्म जो खुदा की तारीफ में हो।
मुसाफिर,
सफ़र करने वाला।
नसीहत,
वो बात जो अच्छा काम करने या बुराई से बचने के लिए किसी से कही जाए। अमूमन ऐसी बात बड़े लोग अपने छोटों से कहते हैं।
हिफाजत।
ख़तरे या नुकसान से बचाव, देखभाल। दो, गौर कीजिए।
दरख्त बहुत कारामद और मुफीद होते हैं। इनसे फल तो मिलते ही हैं, साथ ही हवा भी साफ होती है। इनके साए में सुकून मिलता है। हमें अपने आसपास मौजूद पेड़ों की हिफाजत करनी चाहिए और नए पेड़ लगाने चाहिए।
तीन, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, चिड़ियां कहाँ बसेरा करती हैं?
बे, मुसाफिर धूप से बचने के लिए कहाँ आराम करते हैं?
जीम, दरख्तों से क्या फायदे हैं?
दाल, दरख्तों की हिफाजत क्यों ज़रूरी है?
हे, दरख्तों के बारे में बड़े बूढ़े क्या कह गए हैं?
सफ़ा नंबर अस्सी। चार, दिए गए मिसरों को सही लफ्ज़ों से पूरा कीजिए।
अलिफ, दरख्तों पर है खाली जगह का बसेरा।
परिंदों या चिड़ियों।
बे, खुदा की खाली जगह गाते हैं परिंदे।
हमद या नात,
जीम, मुसाफिर खाली जगह से घबरा के आए।
बारिश या धूप,
दाल, दरख्तों को खाली जगह आबाद रखें।
सीन वाला सदा या स्वाद वाला सदा,
हे, दरख्तों की खाली जगह हम करेंगे।
हिफाजत या बर्बादी। पाँच, इन लफ्ज़ों से जुमले बनाइए।
दरख्त, मुसाफिर, सदा, हिफाजत, बसेरा, आराम।
छः, इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
खुशी, धूप, ठंडा, आराम, बूढ़ा, फ़ायदा, मोहब्बत, बड़ा।
सात, नज़्म से ऐसे तीन मिसरे लिखिए जिनमें लफ्ज़ Darakhton आया हो। सफ़ा नंबर इक्यासी। आठ, यहाँ कुछ लफ्ज़ों की जमा दी गई हैं, उनके वाहिद लिखिए।
Darakhton, मौसमों, हज़ारों, बूढ़ों, रस्तों, घरों, चिड़ियों, बड़ों।
नौ, पढ़िए, समझिए और लिखिए।
Darakhton के फ़ायदे पर पाँच जुमले लिखिए। बाज़ लफ्ज़ों का तलफ़्फ़ुज़ एक जैसा होता है, लेकिन मानी और इमला के एतबार से वो मुख्तलिफ होते हैं, जैसे सीन ज़बर दाल अलिफ सदा और स्वाद दाल अलिफ सदा। पहले लफ्ज़ का मतलब हमेशा, लेकिन दूसरे का मतलब आवाज़ है।
इसी तरह यहाँ कुछ अल्फाज दिए गए हैं। अपने उस्ताद की मदद से उन अल्फाजों को खानों में लिखिए जिनका तलफ़्फ़ुज़ एक जैसा है। सफ़ा नंबर बयासी। दस, नज़्म में जो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुए हैं उनके गिर्द दायरा बनाइए।
मोहब्बत, हमारा, तुम्हारा, बसेरा, Darakhton, नफ़रत, गम, गर्म, धूप, घेरा, तकलीफ, हमद, मौसमों, जवान, नुकसान, मकान, बुज़ुर्ग, उस्ताद, खुदा, सड़क, असरात, छाँव, जलील, सदा, आम, आम, सदा।
ग्यारह। इन तस्वीरों के बारे में दो दो जुमले लिखिए।
पहली तस्वीर में सड़क दिखाई गई है।
दूसरी तस्वीर में एक दरख्त दिखाया गया है।
तीसरी तस्वीर में एक परिंदा दिखाया गया है।